हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari job news. ये रोजगार समाचार है मई 2021 के सेकेंड वीक का। 15 विभागों में अच्छी खासी वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन है। इसे मैंने केंद्र सरकार द्वारा जारी Employment News से तैयार किया है। राज्यों में भी जो वैकेंसी है उसकी भी इन्फॉर्मेशन इसमें दी गई है। तो शुरू करते हैं और पहली जो इन्फॉर्मेशन है वो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी एसएससी से है। ये जीडी कांस्टेबल के जो नोटिफिकेशन आने वाला था, 10th पास अप्लाई कर सकते थे, उसे फ़िलहाल पोस्टपोन्ड कर दिया गया है। ओके, एसएससी ने इसके बारे में सूचना जारी की है अपनी वेबसाइट पे। तो ये अभी फ़िलहाल कोविड-19 की वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया है, मतलब स्थगित कर दिया गया है। बाद में इसके बारे में इंफॉर्मेशन आएगी। ओके, एग्जामिनेशन हो सकता है ज़रूर, क्योंकि अभी पोस्टपोन्ड है, कैंसिल नहीं किया गया है। एक बात ध्यान रखने की बात है इस साल। ओके, अभी पोस्टपोन्ड है। अगली वैकेंसी आ रही है ये बैंक नोट प्रेस से, देवास मध्य प्रदेश में। यहाँ पर 135 पद हैं। Junior office assistant, junior technician, welfare officer, secretariat assistant, supervisor, तो ये तरह के पद हैं। योग्यता चाहिए आईटीआई या डिप्लोमा या सिंपल ग्रेजुएट है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट मैक्सिमम 30 ईयर्स है। अप्लाई डेट ये 12 मई से शुरू हो रहा है, 11 जून तक अप्लाई होगा। और सैलरी अच्छी खासी है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो ये बैंक नोट प्रेस है, ये नोएडा में भी इसका ऑफिस है तो वहाँ भी है और एमपी में भी, दोनों जगह ये भर्ती है। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है ये मिलिट्री इंजीनियरिंग सर्विस से। यहाँ पर 572 पद हैं ड्राफ्ट्समैन एंड सुपरवाइजर के लिए। योग्यता होनी चाहिए डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। ओके, एज लिमिट की बात करें तो 18 से 30 साल है। लास्ट डेट बढ़ गया इसका 17 मई तक। एप्लीकेशन फीस 0 to 100 rupees है और सैलरी ठीक ठाक है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है ये Indian Institute of Minerals and Materials Technology. Okay, यहाँ पर 14 पद हैं, junior stenographer, junior secretariat assistant. योग्यता होनी चाहिए 12th पास, एज लिमिट है मैक्सिमम 28 ईयर्स। अप्लाई का डेट है 20 मई से 21 जून तक। ओके, और सैलरी अच्छी खासी देखने को मिल रही है इसमें। भुवनेश्वर में ये वैकेंसी है। अगली वैकेंसी आ रही है ये गोवा शिपयार्ड लिमिटेड से। यहाँ पर 137 पद हैं अनस्किल्ड के लिए। जनरल फिटर भी है, electrical mechanic, commercial assistant, technical assistant, welder, nurse, trainee, कुछ और भी पद हैं। योग्यता होनी चाहिए 12th या आईटीआई या डिप्लोमा या ग्रेजुएशन। एज लिमिट है मैक्सिमम 33 ईयर्स। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 4 जून। अप्लाई फ़ी है ये 200 रुपये, कुछ के लिए 0 रुपीज़ है। सैलरी ठीक ठाक है, गोवा में भर्ती चल रही है, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं।
अगली वैकेंसी आ रही है, ये भी गोवा से, 109 पद हैं अकाउंटेंट के लिए। योग्यता होनी चाहिए graduation, commerce, okay, arts with economics होना चाहिए। एज लिमिट है मैक्सिमम 45 ईयर्स। अप्लाई का डेट है 10 मई से 31 मई तक। ओके, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी है ये JIPMER में, ये पौंडीचेरी में है, पुदुचेरी में। 4 पद हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर। योग्यता चाहिए ग्रेजुएशन, एज लिमिट है maximum 30 years. Last date form भरने के लिए 25 मई और सैलरी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। अगली वैकेंसी आ रही है बिहार टेक्निकल सर्विस कमीशन से। यहाँ पर 6338 पद हैं general medical officer, specialist medical officer के लिए। अब देखिए कोविड-19 है तो अचानक जब ज़रूरत पड़ी है तब सरकार को याद आया है। हर जगह का ये हाल है, केंद्र का भी यही हाल है, राज्यों का भी यही हाल है। ओके, तो अब भर्ती चल रही है, MBBS वाले इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी आ रही है
स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से आ रही है, यानी SBI से। यहाँ पर 5000 से ज़्यादा पद है जूनियर एसोसिएट्स के, यानी ये क्लर्क की भर्ती है। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन सिंपल, एज लिमिट है 20 से 28 साल। एज लिमिट में छूट है रिजर्व कैटेगरी वालों को। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 17 मई ऑप्शन है। ओके, और अप्लाई जो फ़ी है वो 0 to 750 rupees है। सैलरी ठीक ठाक मिलती है, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है बैंक में, वो भी SBI में। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल मिल जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है ये the Punjab state cooperative bank limited में। यहाँ पर 856 पद हैं, clerk, stenotypist, manager, senior manager, information technology officer, ये सब पद हैं। कई तरह के पद हैं, इसलिए अलग अलग तरह की योग्यता मांगी गई है अलग अलग पदों के लिए। तो ग्रेजुएशन या PG या MFC या MBA या अदर कुछ और भी है। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 37 साल है। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 20 मई। अप्लाई फी 700 से 1400 रुपये के बीच में है और सैलरी ठीक ठाक देखने को मिल रही है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है। अगली वैकेंसी आ रही है महाराष्ट्र पोस्टल सर्कल से। यहाँ पर 2421 ग्रामीण डाक सेवक यानी GDS की भर्ती चल रही है। योग्यता होनी चाहिए 10th पास, एज लिमिट है 18 से 40 साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 26 मई। एप्लीकेशन फी 0 to 100 rupees है और सैलरी 10,000 रुपीज़ है। मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ महाराष्ट्र के ही। अगली वैकेंसी आ रही है बिहार पोस्टल सर्कल से। यहाँ पर 1940 पद हैं GDS यानी ग्रामीण डाक सेवक। योग्यता होनी चाहिए 10th पास, एज लिमिट है 18 से 40 साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 26 मई। एप्लीकेशन फी 0 to 100 rupees है और सैलरी है 10,000 रुपीज़। मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है, लेकिन सिर्फ बिहार के लोगों के लिए ही मौका है। अगली वैकेंसी आ रही है उत्तर प्रदेश पुलिस से। यहाँ जो 13,029 जो SI और ASI की भर्ती जो चल रही थी उसमें डेट जो है वो बढ़ के आया अब, चूँकि कोरोना काल चल रहा है, हालात ख़राब हैं, मैं भी बीमार रहा हूँ, बहुत ज़्यादा स्थिति ठीक नहीं थी, लेकिन अब रिकवर हो गया है।
तो आप लोग Current Affairs भी पूछ रहे हैं, बहुत सारे लोग कमेंट करके। जल्दी 1-2 दिन में आपको Current Affairs मिलने लगेगा, उसकी मैंने तैयारी कर दी है क्योंकि पुराना काफ़ी बचा हुआ है जो कि आपको बताना है Current Affairs, तो पूरा आपको बताएंगे। ओके, खैर ये जो पद है इसके लिए अब लास्ट डेट हो गया है 15 जून। ओके, योग्यता है इसके लिए ग्रेजुएशन और टाइपिंग होनी चाहिए। एज लिमिट है, टाइपिंग कुछ के लिए है, कुछ के लिए सिर्फ ग्रेजुएशन है। एज लिमिट है 21 से 28 साल, प्लस जो रिजर्व कैटेगरी के लोग हैं उनको छूट मिलती है इसमें एज लिमिट में। और एप्लीकेशन फीस 400 रुपीज़ है, 400 रुपये। सैलरी ठीक ठाक है। मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। उत्तर प्रदेश में भर्ती है, देश भर के युवा अप्लाई कर सकते हैं। अगली वैकेंसी आ रही है डिफेंस सर्विस कॉलेज, ये स्टाफ कॉलेज से है। यहाँ पर 83 पद हैं। Civilian motor driver, carpenter, LDC, MTS, stenographer. Okay, योग्यता होनी चाहिए 10th या 12th पास। एज लिमिट है 18 से 25 साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 22 मई। एप्लीकेशन फ़ी 22 रुपीज़ है। ये केवल पोस्टेज स्टाम्प के चार्ज हैं, फ़ी नहीं है, ये स्टाम्प के चार्ज आपको देने होंगे। और सैलरी ठीक ठाक ही है, मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है। ये तमिलनाडु में ऑफलाइन फॉर्म भरा जाएगा। अगली वैकेंसी आ रही है ये Eklavya model residential school Odisha में। यहाँ पर 3479 पद हैं। TGT, PGT, vice principal और प्रिंसिपल। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन या PG degree with BEd exam pass होनी चाहिए। एज लिमिट है मैक्सिमम 50 ईयर्स। इसका भी डेट बढ़ा है तो 31 मई तक फॉर्म भर जा सकेंगे। एप्लीकेशन फ़ी 1500 से 2000 रुपये के बीच में है और सैलरी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। उड़ीसा में भर्ती है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डिटेल है। अगली वैकेंसी आ रही है उत्तर प्रदेश से। यहाँ आंगनवाड़ी वर्कर की भर्ती चल रही है अभी भी, तो कुछ जगहों पर ये डेट, लास्ट डेट जो है वो बढ़ा दिया गया है, 17 मई कर दिया गया है। योग्यता होनी चाहिए 5th या 10th पास। एज लिमिट है 21 से 45 साल। ओके, केवल फीमेल के लिए मौका है उत्तर प्रदेश में। अगली वैकेंसी है dedicated freight corridor corporation of India limited में। यहाँ पर 1074 पद है। Junior executive, executive, junior manager. योग्यता होनी चाहिए 10th plus ITI या अप्रेंटिस कुछ भी हो, या डिप्लोमा या इंजीनियरिंग डिग्री या ग्रेजुएशन भी है तो भी अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करें तो 18 से 30 साल है। लास्ट डेट फॉर्म भरने के लिए 23 मई। एप्लीकेशन फ़ी 0 to 1000 rupees है। सैलरी अच्छी खासी देखने को मिल रही है। मेल फीमेल दोनों के लिए मौका है।
अगली वैकेंसी ये Himachal Pradesh state electricity board से है। यहाँ पर 50 पद हैं ड्राइवर के लिए। योग्यता होनी चाहिए 10th पास या इक्विवेलेंट और ड्राइविंग लाइसेंस तो होना चाहिए। एज लिमिट है 18 से 45 साल। लास्ट डेट ऑफ फॉर्म भरने के लिए 18 मई। एप्लीकेशन फ़ी 100 से 400 के बीच में है। हिमाचल प्रदेश में ऑनलाइन फॉर्म भरा जा रहा है। अगली वैकेंसी आ रही है बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन से, यानी BPSC से। यहाँ पर 138 पद हैं असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर के लिए। योग्यता होनी चाहिए ग्रेजुएशन या MBA या CA या ICWA।
एज लिमिट की बात करें अगर तो पुरुषों के लिए 18 से 37 साल है, महिलाओं के लिए 18 से 40 साल। लास्ट डेट है फॉर्म भरने के लिए 15 मई। एप्लीकेशन फ़ी 150 से 600 रुपये के बीच में, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं।
तो दोस्तों ये था रोजगार समाचार। हम लोग हर संडे की रात को ये वीडियो लेके आते हैं।